तो दोस्तों, जितने भी चाइणीज एप हैं, इन्डियन गर्मेंट सभी को बंद करने में लगी हुई है। काफी दूनों से चाइणीज एप को इन्डिया में बंद किया जा रहा है। आज से कुछ टायम पहले, 29 जून को इनडिया में 59 एप को बंद किया गया था। जिसमें TikTok जैसी बड़ी एप भी सामिल थी उसके बाद 2 सितंबर को 118 एप्लिकेशन को इंडिया में बेंग कर दिये गया था TikTok के बाद Snack Video एप्लिकेशन की जो काफी पॉपुलर हो रही थी Google फिलिश को पर लेकिन अभी जो वेरेकी न्यूज निकल के आ रही है अभी इंडियन गवर्मेंट ने 43 एप को फिर से बेंग कर दिये गया है और इसमें Snack Video एप्लिकेशन भी सामिल है आज की इस वीडियो में मैं आपको क्लीर बताने वाला हूं कौन-कौन से एप्लिकेशन को बेंग किया गया है इंडियन गवर्मेंट डॉड़ा अगर आप भी इन्हें एपीशन को यूज करते हैं तो इन्हें फिलिक अनिस्ट्रोल कर दीते हैं क्योंकि आपके डाटा के लिए और अपसी प्राइवेसी के लिए खरणना समय खोज़ते हैं नमस्कार दोस्तों मैं हूँ आपका अपना अंकित और आप देख रहे हैं टेक्निकल सर्जी यूटब चैन्ल चलिए पूरा जानते हैं दोस्तों हम आपको बताते हैं कि इंडिया में अभी कौन-कौन से एप बैन हुए चलिए आपको मुवाइल की स्कीन पर बारी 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 से पूरी लिस्ट दिखाते हैं आप देखिएगा दोस्तों आपको दिखा रहे हैं अफ लिस्ट देख लिजिए अली सप्लायर मुवाइल एप है अलीवाबा बर्क बैंच है आप देख सकते हैं सभी के नाम लिखे हुए इसने एक वीडियो भी है चैम कार्ड भी है कैम कार्ड आप देख सकते हैं साइनी सोसल फिरी ओनलाइ वीडियो और स्ट्रिमिंग है यहना डिंग टैक है आप सबसे की नाम दे सकते हैं तो इस तरीके से इस्ते एपों को बैंट किया गया है दोस्तों यह थे फोर्ट की थी एप जो इंडियन गवर्रमेंट दोड़ा अब इंडिया में बैंट कर ली गए है इसमें इसमें जो कर रही है यह नहीं कर रही है पिलीज अपनी राइक कमेंट बोक्स में जरूर दीजेगा अगर आपको इस वीडियो अच्छी लगी हो और नियुक्त करूँगा इस वीडियो को लाइक जरू कर दीजेगा और हमाई चैनल टेखनी का सब्सक्राइब करके बैल आइक को जरू कि अने वाली टाइम में आपको एसी कहीं सारी वीडियो मिलती रहें चैनल दोस्तों मिलेंगा स्क्रमने इस वीडियो में जरूर मता दीजेगा